आपका चैप्टर पूरा कम्प्लीट एक्स्प्लेन हो चुका है अंडरस्टेंडिंग डाइवर्स्टी सीविक्स का फर्स चैप्टर है स्टुडेंट से आई होप यू हाव रीड अबाउट दिस यह चैप्टर अपने अच्छे से रीड किया होगा आज हम करेंगे स्टुडेंट्स एक्सरसाइज एक्सरसाइज आपको यह देखिए यह मैं भेज रही हूँ यह आपको अपनी नोटबुक में लिखनी है और लंग करनी है ठीक है स्टुडेंट्स, MCQs हैं, fill in the blanks, matching, true-false यह question answer है स्टुडेंट्स, आज मैं आपको very short answer type questions के answer लिखवाने जा रही हूँ यह देखिए, यह पहले definition देखेंगे बच्चों, unity unity की definition है, the coming together of people under one theme is unity मतलब कोई ऐसी theme जिस पर कि सभी व्यक्ति, कुछ एक गुरूप या सब व्यक्ति जो एकठे होके एकागर अपना एकमत बनाएं, उसी को unity कहते हैं हैना एक साथ हाके किसी चीज पर अपना एकमत बनाना ही ऐसी unity कहलाती है सेकेंड है diversity, variation in religion language culture is diversity diversity किस किस बेश में हो सकती है, variation within time किस किस बेश में है, धरम में, भाषा में, परंपराओं में अगर कुछ diversity है, variation है तो वो diversity scale आती है थर्ड है dialectic, the way a language is spoken in a particular reason means उप भाषा, एक तो भाषा होती है, एक उप भाषा जैसे कि अपनी एक local भाषा बोली जाती है उसको dialect बोलते है, इसे हर्यानवी है इसे हर्यानवी कोई वैसी भाषा तो है नहीं कहीं written में आपको दिखाए दे एक बोली जाने वाले bridge भाषा है एक क्या नाम है, हर्यानी भाषा है तो यह भाषा है जो कि लोकल लेवल पर बोली जाती है इनको dialect बोलते हैं, उप भाषा है बोलते हैं culture है, culture की definition देखिए the customs item ideas, believe, music and art forms a particular civilization means particular, एक age के according, नागरिकों के according अपने कुछ ideas, कुछ विश्वास, कुछ अपने music को तै कर लेना कुछ ऐसी form culture कहलाती है, कुछ मानियता है पुराने जबाने से, कुछ मानियता है चलती आ रही है लोगों ने अपने विश्वास बना लिया है, जिन पे उनको customs या cultures कहती है, ऐसे रिवाज, रिती रिवाज बोलते हैं अपने इंदी में cultures, परमपराएं, उनको culture बोलेंगे very short answer type questions, name some of the festivals celebrated in India इंडिया में celebrated जो, कुछ ऐसे festival बताएं जो इंडिया में celebrate किये जाते हैं, holy दिवाली, ओनम, इद, महाविर जैनती, जो ओनम और पंगल है जो South Indians लोग मनाते हैं, इद मुसलिम का जो त्योहार है, holy दिवाली, दशेरा, अपनी इंडियांस का है, महाविर जैनती, जैन, लोग मनाते हैं यह सब इंडिया में मनाए जाते हैं, name the national festival, जो की हमारे राश्टियत योहार है, यह न, Republic Day, 26 January, and Independence Day, 15 August, यह हमारे national festivals हैं Name the parts of India in which Hindi is predominantly spoken by people, हिंदी बोली जाती है, ऐसे कुछ पार्ट बताने इंडिया के, जहां स्टार्टिंग से हिंदी बोली जाती है, जैसे की, 36 गण में, देली में, जारकंड, उत्राकंड, बिहार, यह ऐसे जिले हैं, जहांपर, यह ऐसे स्टेट हैं, जहांपर हिंदी स्टार प्ल, हिंदी बोलते हैं, वो डाइवस्टी डू यू फांड इन अरेना ओफ यॉवर स्कूल, कैसी डाइवस्टी आपका एरिया, जो है स्कूल का एरिया, कैसी डाइवस्टी रखता है, यूर्टे इन डाइवस्टी, है ना, बिबिलनों मिलेंगे स्कूल में, कोई किसी है न ऐसे ही एक unity एकता मिलेगी स्कूल में List down the few dance form of India इंडिया की कुछ dance की form बताइए कतक है कतक लिए कुछी पूरी, मनीपूर, बीहो, गर्बा, घूमर यह सब dance की form है जो की इंडिया में अलग अलग पार्ट में form की जाती है All right students, column short questions and long questions के answer write करेंगे and learn करेंगे Good day students